चलिए बच्चे मैं प्रभाद दुबे एक बार फिर से इस यूटूब चैनल पर आप सभी बच्चों का शागत करता हूं मैं प्रभाद दुबे ठीक है और सारे बच्चों को गुड मौनिंग ठीक है कल की क्लास में हम लोगों ने बच्चे डिसकस कर लिया था प्रस्ता होना प्रेंबल के बारे में आपका कंप्लीट करा दिया था और जो उसमें नयाय वगेरा रह गया था समानता रह गया था उसको हम आगे डिसकस करेंगे ठीक है तो चलो आज का बच्चे जो हमारा नया टापिक होगा ठीक है ये हम लोग पढ़ेंगे नागरिकता सिटीजन सिफ आफ इंडिया पढ़ेंगे नागरिकता के बारे में आज हम लोग पढ़ेंगे ठीक है बच्चे और जितने भी बच्चे चैट पर बने रहते हैं ठीक है सारे लोग बने रही है ठीक है चलो आगे बढ़ते हैं आज का जो हमारा नया टापिक होगा इस क्लास में वो होगा ब citizenship और ये सब सारे बच्चे हमारे जानते हैं कि जो नागरिक्ता है अम ये नागरिक्ता पढ़ेंगे कौन से देश की पढ़ेंगे नागरिक्ता भारत की पढ़ेंगे बच्चे और भारत की जो नागरिक्ता है आप सबको पता है single citizenship होता है यानि एकल नागरिक्ता का प्राउध आपको भी पता है कि भारत देश में कौन से नागरिक्ता का प्राउधान है एकल बच्चे वैसे नागरिक्ता दो प्रकार की होती एक सिंगल सिटीजन सिप होता है एक डूल सिटीजन सिप होता है क्लेर हो जाएगा सिंगल सिटीजन सिप्स की अगर बात किया जाए तो सिंगल citizenship ब्रिटेन में थे और ब्रिटेन से कहां आया भारत आया यानि भारत देश में नागरिक्ता का प्राउधान कहां से किया गया तो आपका result होगा सर ब्रिटन से लिया गए अमेरिका में कैसी नागरिकता है बच्चे तो आपको पता है dual dual नागरिकता में क्या होता है सर अभी मैं एक domicile के बारे में आप पर discuss करेंगे बच्चे तो अमेरिका में पहले राजिस से permission लेना पड़ता है फिर राष्ट से permission लेना पड़ता है यानि राजी की citizenship भी वहाँ निवारता है बच्चे और फिर राष्ट की citizenship तो वहाँ पर वो dual citizenship कहलाती है भारत देश में बच्चे क्या होता है आप किसी भी राजी के निवासी हो और भारत की किसी भी राजी में निवास कर सकते हो बच्चे तो ये थोड़े से डिफरेंस जो होते है ठीक है पर्मानेंट एड्रेस होता है एक बच्चे नॉन पर्मानेंट एड्रेस होता है तो इन सब चीजों के बारे में हम यहाँ पर क् पार्ट कौन से में है तो आपका result होगा सर पार्ट टू में है यानि भाग दो में है फिर बच्चे आपका तीसरा question हो जाएगा कि गुरू जी अनुच्छेद कहां से यानि आर्टिकल कहां से शुरू हुआ है तो आपको पता है सर आर्टिकल पांच से लेकर कहां तक ग्यारा यानि 5 सी 11 के मध किसका प्राउधान किया गया है नागरिकता का प्राउधान किया गया है कहां तो भारती ये शमिधान में कौन से पार्ट में तो दो पार्ट में किया गया है और बच्चे आर्टिकल कहां से कहां तक 5 से 11 तक है clear भारत में नागरिकता डूल है कि सिंगल है तो तो भारत देश में नागरिक्ता कहां से लिया गया, ब्रिटन से लिया गया, तो ब्रिटन में भी क्या है, एकल है, भारत में भी क्या है, एकल है, भारत देश की कौन से बच्चे, भाग में प्रावधान है, दो, आर्टिकिल कहां से कहां तक है, पाच से और गया, अब एक बच्चे नागरिकता मूल संविधान का हिस्सा था लेकिन अगर पूछा जाए बच्चे मौलिक करतब fundamental duties तो आपका result होगा सर fundamental duties भारती मूल संविधान का अंग नहीं था इसे बाद में हमने लिखित रूप से क्या किया सामिल किया clear ऐसी बच्चे कल मैंने प्रस्तावना में आपको बताया था तीन शब्द शमाजवाद पंत निर्पेक्ष और अखंडता ये हमारे मूल संविधान के हिस्से नहीं थे लेकिन लेखित रूप से हमने बच्चे 42nd amendment के तहट 1976 में से क्या कर लिया सामिल कर लिया तो ये point से याद रखो भारत देश में एकल नागरिक था है ब्रिटन से लिया गया part 2 में है बच्चे और article 5 से लेकर कहां तक है 11 तक है बच्चे अब नागरिक किसे कहते सबसे बड़ा matter आएगा बच्चे तो देखो भारत देश में वैशे अभी स्रीज बनाते जाएंगे बच्चे अब ये नागरिक वहब्यक्ति नागरिक बच्चे definition क्या होती है वहब्यक्ति जिसको राज्य में अब यहाँ पर राज्य का मतलब सरकार है जैसे बच्चे आर्टिल 36 में आएगी राज्य की परिभाशा ठीक है आर्टिल 12 में आएगा बच्चे राज्य की परिभाशा तो जो ये राज्य की परिभाशा होती है सर इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा जब आर्टिल डिसकस करूंगा तो राज्य की परिभाशा जो होती है वह व्यक्ति जिसको राज में राज में सामाजिक यानि सोसलिस्ट बच्चे सामाजिक योम राजनेतिक सामाजिक योम राजनेतिक यानि पुलिटिकल बोथ अधिकार राइट्स राइट्स प्राप्त होते हैं उन्हें बच्चे हम क्या कहते हैं नागरिक कहते हैं यह definition याद रखना नागरिक की बच्चे रिखा हुआ मैंने वह व्यक्ति जिसको राजि में पूरी की पूरी सोस्री बच्चे यानि सामाजिक और प्लस राजनैतिक दोनों बोथ राइट्स प्राप्त हों बच्चे ऐसे व्यक्ति को हम क्या कहते हैं नागरिक कहते हैं तो रागरिक कहां का निवासी हो गया राजी का बच्चे अब दो प्रकार से होगा निवासी एक अस्थाई और एक आस्थाई फॉर एक जामपल मैं यूपी का हूँ बच्चे और अभी हमारी जो domesile है बच्चे clear हो जाएगा एक domesile basic होगी मूल बच्चे अधिवास होगा और एक बच्चे क्या होगा अरजित अधिवास होगा तो अरजित अधिवास और अधिवास के बारे में मैं आपको बताऊँगा मूल domicile जहां पर हमारा जन्म हुआ हो जहां पर हमारे माता-पिता रहते हों saar यह हमारा basic अधिवास है या basic domicile है पिर बच्चे मैं क्या करूँ UP से चला जाओं । दिल्ली में और दिल्ली में saar मैं काम करूँ रेईडेंस मेरा दिल्ली हो गया लेकिन अभी सर दिल्ली में मैं काम कर रहा हूँ तो अहाँ पर रेजिडेंस है लेकिन हमारा बेसिक डोमेसाइल यूपी का है बट रह बरतमान में रह कहा रहा हूँ दिल्ली में रह रहा हूँ लेकिन मैंने दिल्ली में क्या कर लिया sir land purchase कर लिया अब वहां का मैं किया हो गया अस्थाइ निवाशी हो गया sir clear हो जाएगा तो एक तो बच्चे permanent था जो हमारा मूल हो गया और गयार permanent था जिसको मैंने permanent में बदलना बच्चे clear तो यहापन नागरिक वहा होता है वहाभिकति होता है जिसको भाराजी के सभी सामाजिक और राजनायतिक दोनों अधिकार क्या हो प्राप्तों ऐसे ब्यक्ति को हम क्या कहते हैं नागरिक कहते हैं बच्चे क्लियर हो जाएगा लिख लीजेगा कहीं उतार दीजेगा डिफिनिशन और ये जो ब्यक्ति है बच्चे जो नागरिक है ये जो नागरिक है बच्चे जिनको हमने सामाजिक और राजनातिक दोनों अधिकार दिया है बच्चे ऐसे ब्यक्तियों को राजी के प्रति निष्ठावान डेडिकेटेड निष्ठावान होना चाहिए या निष्ठावान होंगे जिने सोसल बच्चे और प्रिटिकल दोनों राइट्स प्राप्त है यही कर लो बच्चे निष्ठावान होना चाहिए कभी कभी बच्चे क्या होता है कुछ लोग बिरोध कर जाते सर देश में ही रहकर देश के साथ गदारी कर जाते बच्चे तो ऐसे लोगों की भारत देश में नागरिक्ता के अंत का भी प्राउधान किया गया है तो यहाँ पर ऐसे लिख लो बच्चे राजी के प्रति उस ब्यक्ति को निश्ठावान होना चाहिए उस ब्यक्ति को या उस नागरिक को बच्चे जिसको हमने अपनी नागरिक बच्चे एक्टिक के तहत शामाजिक और राजनायतिक बोथ अधिकार हमने दे रखा है वेटा ठीक है नोट कर लेंगे जल्दी से अब हमारे राज्यों में बच्चे दो प्रकार के नागरिक निवास करते हैं सबको पता होगा बच्चे हमारे राज्यों में दो प्रकार के नागरिक निवास करते हैं सर दो प्रकार के नागरिक निवास करते हैं एक तो सिटीजन आउप भारतिये नागरिक और एक होते विदेशी फार्नर एक होते फार्नर एक होते सिटीजन आफ इंडिया एक होते हैं भारतिये नागरिक और एक होते हैं विदेशी अब विदेशियों में भी दो प्रकार के नागरिक होते हैं सर एक सत्र देश का नागरिक होता है और एक मित्र देश का नागरिक होता है ये भी याद रखेगा विदेशों में भी दो प्रकार के नागरिक एक सत्र द चल लही है और अभी चीन से सर्युद्ध हो जाए तो चीन हमारा मित्राष्ट वना की सत्राष्ट बन गया सत्राष्ट बन गया और जब यह सत्राष्ट बन गया बच्चे तो आपको बताओ यार उसका जो नागरिक होगा हमारा कैसा नागरिक हो जाएगा मित्र नागरिक हो ज जाएगा शत्र हो जाएगा बच्चे क्लेर हो जाएगा अब यहां पर डिफ्रेंस समझ लो यार जो बिदेशी है सर यह हमारे देश का है कि बाहर से आया तो रिजल्ट होगा सर बाहरी राज्जी का नागरिक है क्लेर हो जाएगा यानि कि बच्चे और जो बिदेशी होगा त यहां पर लिखेंगे बाहिरी राज जी के निवासी है पहला difference हुआ यह हमारे ही राज जी के हैं और दूसरा point हुआ बच्चे बाहिरी राज जी के हैं clear हो जाएगा अब यह जो हमारे भारतिय लोग है सर यह अपने राज जी के प्रति निश्ठावान होंगे निष्ठावान हो सकते हैं निष्ठावान हो सकते हैं बच्चे ये निष्ठावान होंगे और वो निष्ठावान हो सकते हैं बच्चे अब जो हमारे भारती नागरिक हैं बच्चे अब इनको हम दो अधिकार देते हैं बच्चे सामाजिक प्लस राजनैतिक दोनो अधिकार प्राप्त है इनको बच्चे ठीक है किसको भारतिय नागरिक को लेकिन बच्चे क्या यहाँ पर हम विदेशियों को भी राजनैतिक अधिकार दे दें नहीं दे सकते बारत देश में राजनातिक अधिकार का मतलब है चुनाव लड़ने का अधिकार ओट देने का अधिकार तो क्या बिदेशियों को बच्चे ओट देने का अधिकार है तो आपका रिजल्ट होगा सर बिदेशियों को ओट देने का अधिकार नहीं है तो फिर इनको कौन सा अधि तो आप लिख सकते हो सरकार द्वारा इनको सामाजिक अधिकार प्रदान किया गया है सामाजीक अधिकार प्रदान किया गया है बच्चे क्लियर हो जाएगा किसको विदेशियों को वेटा सोसल राइट से प्राप्त है इनको सोसल राइट से ही प्राप्त है फार्नर को लेकिन बिद भारतियों को बच्चे सोसल प्लस पुलेटिकल बोथ राइट से प्राप्त है भारतिय नागरी को मत देने का भी अधिकार है इनको चुनाव लड़ने का भी अधिकार है बस बच्चे मुकदमे उकदमे ना हो या मांसिक रूप से विछप्त ना हो यानि पागल ना हो दिवालिया ना निकला हो बस clear इनको बच्चे हमने सिर्फ सोसलस राइस दिया यानि की सामाजी कधिकार दिया बच्चे अब जहां से देखो नागरिक दो प्रकार के राज्जी म अपने constitution के प्रतिक्या होते हैं, ये बच्चे बाहरी राज्जी के हैं, और आपको पता Indian government की permission से हमारे देश में बच्चे कुछ दिनों के लिए वास करते हैं, उसके बाद written ही अपने राज्जी लोट जाते हैं, हमने अपने भारतियों को सामाजिक क्योंकि हमारे नागरिक है सामाजिक और राजनैतिक बोथ अधिकार दे रखा है, लेकिन यहाँ पर हमने इनको सिभ क्या दिया, सोसलिस्ट राइस्टी दिया बच्चे, कोई भी political right विदेश्यों को या foreigner को प्राप्त नहीं है, नोट करिए बच्चे, और यहाँ तक बताईए चीजे समझ में आई, मै एकल नागरिकता है, ब्रिटेन से लिया गया है, पार्ट टू में है, आर्ट किल फान से लेकर ग्यारा तक है, ठीक है, पक्का है, बिदफार्नन भी कितने टाइप के होते हैं, दो, एक मित्र और एक सत्र, और बच्चे दोनों का थोड़ा सा डिफरेंस बता, एक डिफरेंस आगे ही बताएंगे बच्चे, एक सुन लो, यहाँ पर आगे लिखा देंगे, भारतियों नागरिक को बच्चे सेना में सामिल होने के लिए बाद ही किया जा सकता है, लेकिन बच्चे उससे पहले हमारी fundamental duties भी है, क्लेरो जाएगा सेना के आवाहन के करने पर हमें उसमें सा और आप बच्चे अपनी स्वैक्षा से सामिल नहीं हो रहे हो, तो सरकार कानून बनाकर आपको बाद भी कर सकती है, फिर बच्चे है, यहाँ पर बच्चे इनको बाद नहीं किया जा सकता, विदेशियों को बाद नहीं किया जा सकता, बच्चे क्लेर, आगे difference बताएंगे, बोलो इतनी बाद समझ में आई, important topic होगा, मैंने एक point यह बता दिया, नागरिकता दो प्रकार से होती है, एक एकल नागरिकता होती है और एक दोहरी नागरिकता होती है बच्चे, ठीक है? नागरिकता कितने प्रकार से? दो प्रकार की होती है, एक एकल नागरिकता होती है, सिंगल सिटीजन सिप होता है, और एक दोहरी नागरिकता होती है, डूल सिटीजन सिप होता है, और डूल सिटीजन सिप में अमेरिका, एकल में बच्चे था, ब्रिटेन, और ब्रिटेन से ही चल कर ये कहां पहुँचा तो आपका रिजल्ट सर हो जाएगा भारत आया तो भारत में भी एकल नागरिक्ता और ब्रेटन भी नागरिक्ता कितने प्रकार की दो प्रकार की सर भारत में नागरिक्ता कितने प्रकार से प्राप्ति की जा सकती है तब वहां पर आपका रिजल होगा सरफ 5 प्रकार से भारत में नागरिक्ता ली जा सकती है से अगर कोई पूछे कि नाजर эфф कितने प्रकार की होती है तो आप बोलोगे दो ठीक है और स inclus lovely land में जो दहे देहरी नागरिक्ता बच्चे देखी जाती थी वह लग खत्म हो चुकी है, तो सुझ ज लैंड में भी, क्योंसी नाघ्रिक्ता भोजाएगी बप्चे, दोरी नाघ्रिक्ता हो जाएगी, वही पर देखा जाता था, बप्चे क्या कहते हैं, तहरी नाघ्रिक्ता, चीख है, तो नाघ्रिक्ता कितने प्रकार से, दो, दो में बच्चे एक एकल नागरिकता और एक दोहरी नागरिकता, clear हो जाएगा बच्चे, अब देखिए सर, हमने अभी कहा कि जो भारतिय सिडीजन होते हैं, इनको political अधिकार मिल जाता है, कौन सा अधिकार बेटा, political अधिकार, ये थोड़ा सा जाना, हमारे हां बच्च बच्चे, भारतिय नागरिक को, जो भी भारतिय नागरिक होते हैं सर जी, जो भी भारतिय नागरिक होते हैं, हम इनको बच्चे कौन सा अधिकार देते हैं, राजनैतिक राइट्स देते हैं, clear हो जाएगा, अब ये जो राजनैतिक राइट्स होता है बच्चे, ये बैस्क पर होता है और रटारा वर्स पर इसे हम ओट देने का अधिकार देदेते य對不對 enc strict ad horaaded देने का है ेर्इट टू ओट है आप रेट टू ओट का अधिकार हमें कितने वर्स पर मिल जाता था तो आपको पता है पहले ये बच्चे कितने वर्स पर था 21 वर्स पर जिसे घटा कर हमने कितना वर्स कर दिया आपको भी पता है सर 21 वर्स से घटा कर 18 वर्स कर दिया गया अब आप बताओगे वह कौन सा constitutional बच्चे मेंडविंग विल था या कौन सा बच्चे क्या कहते है सम्विध अठारा कर दिया गया और अठारा वर्स के लोगों को भारत में भारत का नागरिकता चैप्टरे कहता है इसको मैं पोलिटिकल राइट्स दे रहा हूं जो भारत के बच्चे क्या होगे वैस्क हो जाएंगे ठीक है और इसी में सर अठारा वर्स से जब आप उपर बढ़ोगे तो आपका आएगा कितना वर्स एकईस वर्स जितने भी लोकल गवर्मेंट के चुनाओ होते हैं लाइक जिला पंचायत परधानी बीडीशी ये सब आप कितने वर्स पर लड़ोगे 21 वर्स पर जितने भी निम्न सदन के चुनाओ होंगे चाहे वो बच्चे लोक सभा हो और चाहे वो कौन सी सभा हो बिधान सभा हो बिधान सभा लोक सभा लड़ने की उम्र कितने वर्स होनी चाहिए 25 वर्स होनी चाहिए तो लोक सभा का जो नेता होता है वो पीम होता है प्राइम मिनिस्टर होता है कौन होता है प्राइम मिनिस्टर होता है तो प्राइम मिनिस्टर भी बनने की उम्र कितने वर्स 25 वर्स बेटा और विधान सभा में CM होता है यानि चीप मनिष्टर भी बनने की उम्र कितने वर्स होनी चाहिए 25 वर्स होनी चाहिए अब यहाँ पर देखो सर भारतियों को political rights प्राप्त है लेकिन किसको वैश्क को वैश्क यानि की adult को कितने वर्स पर मिल जाता है 18 वर्स पर सिर्फ क्या देने का ओट देने का अधिकार मिलता है चुनाव लडने का अधिकार एक कैस वर्स पर है कौन से चुनाव लोकल चुनाव प्रधानी BDC clear हो जाएगा बच्चे निम्न सदन कचुनाव हम कितने वर्स पर लड़ते हैं 25 वर्स पर चाहे हो लोक सβह और चाहे हो विधान सबह विधान सबह का नेता CM होता है तो अगर सदसे वो 25 वर्स पर बन गया वीटा तो विधान सबह का ही सदसे थो CM बनता है या विधान परिशद का भी होता है तो आगे बताते हैं तो CM और Prime Minister यानि CM PM बनने की भी उम्र कितने वर्स हो जाएगी 25 वर्स हो जाएगी इसी में एक अगला भी यही पर डिसकस कर लेते हैं सर अब 25 वर्स तक मैंने बता दिया फिर बच्चे आपका आएगा कितना वर्स 30 वर्स आएगा अब 30 वर्स में बच्चे राज्यों में विधान परिशद होती है क्या होती है विधान परिशद और केंदर में राजसभा होती है तब उसकी प्रधान मंत्री बनने की उमर कितनी होगी तब आप रिजल्ट लगाओगे 30 वर्स और अगर ऐसे पूछ लेगा तो आप लगाओगे कितना वर्स 25 वर्स यह SI में आया हुआ last time question था बच्चे कि अगर कोई व्यक्ति राजी सभा का सदस्य हो तो प्रधान मंत्री बनने की उमर कितनी होगी तो आपका रिजल्ट आएगा कितना सर 30 years और अगर कोई सदस्य लोक सभा का है तब उसको बच्चे प्राइम मिनिश्टर बनने की उमर कितनी होगी तो आप लगाओगे सर 25 years अगर कोई राजी में बिधान परिशद का सदस्य है तो सियम बनने की उमर कितनी होगी 30 वर्स हो जाएगी लेकिन अगर कोई बिधान सभा का सदस्य है तो बच्चे मुख मंत्री बनने की उमर कितनी हो जाएगी 25 वर्स हो जाएगी बताओ इतनी बात समझ में आई की नहीं आई जल्दी बोलो नोट कर ले न कहीं पर इतनी बात बताओ समझ में आई की नहीं आई अब इसमें एक लास्ट और बच रहा है 35 वर्स कितने वर्स बेटा? अब 35 वर्स पर बच्चे हम राष्ट पती का चुनाओ लड़ते हैं कितने वर्स पर? 35 वर्स पर और बच्चे उपर राष्ट पती का चुनाओ लड़ते हैं लेकिन यहाँ पर एक मैं बढ़ा देता हूँ यहीं पर बच्चे एक ब्यक्ती की नियूक्ती होती है और उस नियुक्ति केवेक्ति का नाम है राजिपाल और राजिपाल की नियुक्ति कौन करता है तो रिजल्ट होगा राष्टपती करता है सर जी तो इन तीनों को बनिने की उम्मत का नियधारण कितना रखा गया है 35 वर्स रखा गया है 35 वर्स रखा गया है अब इसे नोट कर जलो सर, 18 वर्स, 21 वर्स, 25 वर्स, 30 वर्स और 35 वर्स मैंने बता दिया, ये सारे हमारे political rights होते हैं वेटा, ठीक है, पहली बार political rights हमें कितने वर्स की अवस्था पर मिल जाता है, तो आपका result होगा सर, 18 वर्स की अवस्था पर कैस का अधिकार, तो आप बोलोगे सर, right to vote का अधि जाते हैं, अब इतनी बात बताओ, समझ में आई कि नहीं आई, जल्दी, समझ में आ गया होगा, उमीद है, चलो आगे बढ़ते हैं सर, फिर से थोड़ा सा डिफरेंस है, शिटीजन यानि नागरिक, फार्नर यानि विदेशी, अस्थाई निवासी होता है, आस्थाई होता है, कुछ दिन के लिए होता है सर, नोट कर लो जल्दी से, सामाजिक प्लस, राजनैतिक, इसे दोनों अधिकार प्राप्त है, इसे सिर्फ सोशल राइट्स, तीसरा प्राइट, सेना में भरती होने के लिए, होने के लिए वाधि किया जा सकता है, वाधि किया जा सकता है, यहां लिख देना, वाध्य, नहीं किया जा सकता, नहीं किया जा सकता, जल्दी उतारहिए, और यहीं पर एक पॉइंट्स और, राजी की सीमा में कहीं भी निवाश कर सकते हैं, यहां पर लिख दीजिए गवच्चे, राजी में निवास, राजी में निवास सरकार के आदेश के बाद, यह सरकार के पर्मीशन के बाद बेटा, बाद कर सकते हैं, यानि जितने भी फार्नर होंगे, इनको इंडियन गवर्मेंट से बच्ची क्या लेना होगा, पर्मीशन लेना होगा, ठीक है, यह थोड़ा सा माइनर डिफ्रेंस था, नोट करो, की काईव जोगग माइनर रिफ्रेंस 9 ठीक है, दन है इतनी बात बच्चे सुरू से अन्त तक मैंने बताई, बताओ समझ में आई की नहीं आई, जल्दी बताएंगे सारे बच्चे उमीद है समझ में आ गया होगा, फिर से सुनना, फिर से सुनना दो मिनिट पूरा रिवीजन कर दे, फिर आगे बताते थोड़ा सा, डोमेसाईल के बारे में बात करेंगे बच्चे हैं न, और इसी में बच्चे आप लोग देखते रहते हैं, उसर एनराई वगैरा के बारे मे सुना होगा, नन रेजिडेंसियल इंडियन हो गयरा, तो ये भी इसी में सबाज आएगा, सब क्लियर कर देंगे, कन्फ्यूजन मत रखें बच्चे, कोई भी चीज नहीं छूटेगी, चलो द्यान से सुनो, पहला क्वेस्चन है, भारत देश में एकल नागरिकता की दोहरी तो रिजल्ट तुरंथ होगा, सर एकल, कहां से लिया गया, ब्रिटन से लिया गया, कौन से भाग में है, एक टेट में आया हुआ क्वेस्चन था, भाग दो में है, क्लेर हो जाएगा, फिर दूसरा है बच्चे, कि ये क्या कहते हैं, नागरिकता कितने परकार की होती है, ब बिदेशी, देशी वो नागरिक होते हैं, जो राज्जी के निवासी होते हैं, बिदेशी वो जो बाहरी राज्जी से आये होते हैं, बाहरी राज्जी के निवासी होते हैं, क्लेर हो जाएगा, भारत देश में बिदेशी भी दो परकार की होते हैं, एक मित्र देश के राजनातिक राइट्स हमने नहीं दिया है क्योंकि वो बाहरी राजी के निवासी होते हैं हमारे राजी के निवासी नहीं होती तो क्या बच्चे भारती नागरिकों को राजनातिक अधिकार प्राप्त है येस प्राप्त है बच्चे नागरिक किसे कहते हैं उस व्यक्ति को कह जो राजी का निवासी होता है अस्थाई निवासी होता है और उसे सोसल राइट्स और प्लस पुलेटिकल राइट्स बोथ प्राप्त होते हैं ऐसे व्यक्ति को हम क्या कहते हैं नागरिक कहते हैं राजी क्या होता है तो राजी सरकार होती है सरकार में कौन-कौन होते हैं तो आगे मैं बताऊंगा बच्चे पारलेमेंट होती है केंदर की सरकार और बच्चे विधानमंडल होती है राजी की सरकार और केंदर और राजी के सभी प्राधिकारी क्लेर हो जाएगा ये सारे के सारे लोग परिभाशा डेफिनिशन बनते हैं किसकी वेटा राजी की बन जाते क्लियर अब आगे बढ़ लेते हैं सर जी क्या वच्चे विदेशियों को political power political rights नहीं क्या भारतियों को yes क्लियर कितने वर्स की अवस्था पर हमें political rights मिल जाता है तो आप तुरंद बोलोगे सर 18 वर्स की अवस्था पर हमें तो वच्चे वस्था को मिलता है जो west हो चुके होते adult हो चुके होते हैं ओट देने का अधिकार 18 वर्स क्या भारतियों को चुनाव लडने का अधिकार है? yes है सर कितने वर्स की अवस्था मैं तो local चुनाव लडने की अवर्स होती है 21 वर्ष निम्न सदन का चुनाओ 25 वर्ष उच्छ सदन का चुनाओ अपर हाउस का चुनाओ 30 वर्ष और फर्ष्ट बच्चे स्टेट व्यक्ति यानि की सिधा कह सकते हो राजी का प्रथम नागरिक बनने के लिए और राष्ट का प्रथम नागरिक बनने के लिए बच्चे आपका रिजल्ट हो जाएगा सर 35 वर्स चाहिए अब पैने ये भी बता दिया कि बच्चे सेना में भारतिय नागरिकों को बाद किया जा सकता है लेकिन विदेशियों को बाद नहीं किया सकता बच्चे क्लेर हो जाएगा अब यहां तक बताओ चीजे समझ में आ गई कि नहीं के अंदर कहीं पर भी निवाश कर लेता है लेकिन बच्चे विदेशियों को फार्नर को सरकार से आग्या यानि सरकार से पर्मीशन लेना क्या होता है अनिवारे होता है निवास करने के लिए ठीक है आगे बड़ा जाए फिर तो अगला हेडिंग डालो बच्चे अधिवास डोमेसाईल अधिवास डोमेसाईल अधिवास डोमेसाईल अधिवास, डो मेसाइल डो मेसाइल है ना बच्चे इसे पर्मानेंट हाउस भी कह सकते हो पर्मानेंट हाउस अधिवास को बच्चे डो मेसाइल को पर्मानेंट हाउस भी कह सकते हो सर, इसको दो भागों में डिवाइट कर लो बेसिक डो मेसाइल जो होती है उसे मूल अधिवास कहते हैं, एक हम अरजित करते हैं बच्चे इसमें लिखिएगा जैनमास्थान वर्थ प्लेस वर्थ प्लेस दूसरा पॉइंट माता पिता निवाश करते है माता पिता क्या करते है बच्चे निवास करते है यहाँ पलिक देना बच्चे मूल अस्थान को छोड़ कर अन्य राज्ज में अन्य राज्ज में बस जाते हैं अन्य राज्ज में बस जाते हैं या किसी अन्य राज्ज में चले जाते हैं कि इसे अर्जित अधिवाश कहते हैं कि और इसे बच्चे मूल अधिवाश कहते हैं कि यह हमारी डोमेसाइल होती डिफ्रेंस समझ में आ गया होगा समझ में आया समझो मैंने कहा आधिवाश परमनिंट हाउस दो प्रकार से होता है बच्चे परमनिंट हाउस ठीक है जा मैं पढ़ा रहा हूं यही का मैं निवासी हो तो राज्य हो गया कोई ना कोई राज्य हो गा और नेशन तो एक ही होता है आप सभी को पता है और हम किसी भी राजी की सीमा के अंदर निवास कर सकते हैं बच्चे अब फॉर एक्जामपल लेते हैं बच्चे अभी मानलो मैं दिल्ली में हूँ बच्चे और मैं दिल्ली का पर्मानेंट निवासी हो तो मेरा डोमेसाइल बनेगा वो कहा का होगा दिल्ली का होगा क्योंकि दिल्ली जो है वो हमारा क्या है वर्थ प्लेस है बेटा जन्मस्थान है और हमारे बच्चे बर्थ प्लेस पर हमारे माता पिता क्या करते हैं निवाश करते हैं तो इसे बेसिक डोमेसाइल बोलेंगे यानि कि मूल अधिवास बोलेंगे अभी तक मैं मूल अधिवासी था कहां का दिल्ली अब मैं दिल्ली में ही रह जाओं तो बच्ची कोई बात नहीं मेरा जो बेसिक डोमेसाइल होगा वही हमारा पर्मानेंट एड्रिस रहेगा बहुत रहेगा बच्ची क्लेरो जाए रेजियनेंस भी रहेगा लेकिन अभी मैं दिल्ली से उठूं बच्चे और तामिल नाडू चला जाओं अब तामिल नाडू गया मालनो वर्क करने गया कोई कारी करने गया और वहाँ पर मैं बच्चे रूम लेकर रहने लगा अब जब रूम लेकर रहने लगया तो क्या वहाँ पर मेरा पर्मानेंट हाउस हो गया नहीं सर हमारा पर्मानेंट पर नहीं हुआ है लेकिन बच्चे एक आस्थाई निवास अस्थान हमने बना लिया एक आस्थाई निवास अस्थान हमने बनाया अब मैं बोलूं अस्थाई निवास तो मैं दिल्ली बोलूंगा और गैर बच्चे अस्थाई निवास या आस्थाई निवास तो हम बोलेंगे कहा तामिल नाडू में ही सर क्या हुआ अभी तक मेरा बर्थ प्लेस दिल्ली है मूल डोमेसाइल जो हमारा है वो दिल्ली है लेकिन अभी तक मैं यहाँ पर बच्चे आस्थाई निवासी था फिर हमने क्या क्या तामिल नाडू में लैंड को अरजित कर लिया बच्चे अब जब मैंने अरजित किया भूमिको तो वहां का जो बच्चे मैं अब डोमेशाइल लूँगा वो हमारा अरजित डोमेशाइल होगा क्लेर हो जाएगा तो अगर उसमें पूछा जाए तो अब डोमेशाइल दिल्ली का भी है यानि कि मूल बच्चे हमारा जो बेशिक डोमेशाइल है वो दिल्ली का है और बच्चे अरजित डोमेशाइल जो होगी वो हमारी कहा की हो जाएगी तामिल नाडू की हो जाएगी बच्चे यानि मूल अस्थान को छोड़ कर अन्राज में जाकर बश जाना या अन्राज में च समझमें आई कि नहीं आई जलदी से सारे बच्चें और जो निवास होता है वह हमारा दोनों होता ये परमानेंट भी होता है और आस्थाई भी होता है बच्चे याद रखिएगा तामिल लाडू में गया काम करने आस्थाई था सब कुछ ले लिया अर्जित कर लिया वहां की डो में साहिल बच्चे तो वहां का मैं फिर आस्थाई निवास हो जाऊंगा ठीक उमीद है इतनी बाते समध में आगें होंगे हेटिंग डालेंगे एंगलो इंडियन इसको भी है फिनिश करा लो मैंने प्रिविएस वीडियो में कहा था कि बच्चे इस बार जो समधान का संसोधन हुआ है जनौरी फरोरी में अब एंगलो इंडियन की संख्या लोकसभा में क्या कर दी गई है खत्म कर दी गई 2030 तक कितने तक बिटा 2030 तक यानि अगले 10 वर्स तक अब लोकसभा में कोई भी इंगलो इंडियन सदस से नहीं होगा अब बताएंगे सारे बच्चे बताएंगे जल्दी से क्वेश्चन लीजिएगा सारे बच्चे बताएंगे यह इस समय एड़ टाइम जो लोकसभा चल लई है यह सोलवी लोकसभा चल लई है या सत्रवी लोकसभा चल लई है यह आप तुरंत बताएंगे जल्दी से पारे में बात करें बच्चे सोल वी चल लही है या सत्र वी चल लही है एट दा टाइम चलो ध्यान से देखो बाकिया अंसर करते रहे ना भारत देश अगर पूछा जाए कि सर आजात कब हुआ तो आपका रिजल्ट होगा सर तुरंग 15 अगस्त 1946 को भारत देश क्या हो गया आजाद हो गया संविधान कब लागू हुआ तो आपका यही पर रह गये आजादी के बाद बिदेशी और बिदेश उमभी बच्चे यूरोपियन जो हमारे देश पर बच्चे व्यापार की एसासन की आजादी के बाद बिदेशी यूरोपियन यही पर रह गये उन्हें एंगलो इंडियन कहा जाता है बीस लाख से जादा लोग रह गये थे बच्चे आजादी के बाद बिदेशी जो यूरोपियन थे पुर्तगाली आपको पता ही होगा पुर्तगाली फ्रांसी सी डेनिस डेन है ना बच्चे और बिटेन वाले भी लोग नोट करो जल्दी से पॉइंट अगर पूछा जाए क्या सर पूछा जाए बच्चे क्या सर भारतिये शम्मिधान में क्या सर भारतिये सम्मिधान में एंगलो इंडियन की परिभाशा दी गई है तो अगर बच्चे भारतिये शम्मिधान की बात कर देंगे तो बैधानिक होगा की गैर बैधानिक तो बैधानिक हो जाएगा तो पक्का है बच्चे एक आर्टिल बनाया गया है थ्री डबल सिक्स के बच्चे पैरा सेकंड में यानि सब क्लाज सेकंड में बच्चे एंगलो इंडियन की परिभाशा दी गई है उसे भी मैं लिख देता हूँ अभी तक मैंने कहा कि एंगलो इंडियन वो जो 15 अगस 1907 आजादी के बाद से कुछ बिदेशी जिसमें यूरोपियन रह गए वही क्या कहला है एंगलो इंडियन कहला है फिर हम बच्चे संबिधानिक प्रावधान भी इन के लिए हम करेंगे तो अगला प्वेश्चन बच्चे लिखेएगा सारे बच्चे लिखेएगा अनुच्छे थ्री डवल सिक्स का सब क्लाज सेकंड में बच्चे एंगलो इंडियन की डेफनीशन दी गई है यानि एंगलो इंडियन की क्या दी गई है परिभाशा दी गई है डेफनीशन दी थे एंग्लो इंडियन की क्या दी गए परिभाषा दी गई हैं लिख देना परिवाषा वहाँ वी जो लिखेगा बच्चे वह ब्यक्ति जो भारत का अधिवाशी है लेकिन उनके पूर्बज उनके लेकिन उनके पूर्बज यूरोपियन संग उनके पूर्बज यूरोपियन संग या ब्रिटेन के निवासी या ब्रिटेन के नागरिक थे ऐसे व्यक्तियों को हम इंगलो इंडियन कहते हैं और यह हुआ 15 अगस्त 1947 के बाद दो पॉइंट्स इसमें और बचा हुआ है बस पॉआ हुआ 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 है तो अनुच्छे 366 के सब क्लॉस सेकंड में एंगलो इंडियन की क्या दी गई है परिभाशा दी गई है हमने कहा बच्चे एंगलो इंडियन की संख्या भारत में क्या थी जादा थी बच्चे इनकी बच्चे संख्या 20 लाख प्लस थी आजादी के बाद तो हमने सर क्या किया लोक सभा में दो सीटों का रिजर्वेशन कर दिया इनके लिए प्रतिनिदित्य कर दिया क्यों कि शम्यदानिक प्राउधान हो गया बेटा तो ध्यान से देखिएगा अनुच्छे 331, आट के जो 331 था इसमें सर लोक सभा में लोक सभा में दो एंग्लो इंडियन का प्राउधान किया गया का प्राउधान किया गया कितने इंगलो इंडियन का दो और इनको बच्चे मनोनीत किया जाता था नॉमिनेट किया जाता था बच्चे और नॉमिनेट आपको पता है किसके द्वारा किया जाता था तो तुरंत रिजल्ट होगा सर स्विघ्र सांग कि इतने वर्सका होगा जलदी वोलो पाच वर्सका होगा इन Надо कोई अधिकार नहीं दिया जाता था बाच्चे नाम मात्र के सदस्व होते थे हैं तो आरेटिक गुल 331 में बच्चे, रिजर्व की गई कितनी शीटें, दो सीटें बेटा कितनी सीटें, दो सीटें, किसके लिए सर, एंगलो इंडियन, क्या भारतिय शमिधान में एंगलो इंडियन की परिभासा है यस, आपके बच्चे 366 के सब्सक्लाज सेकंड में है, ठीक है और बच्चे, मेरे ख्याल से देख लेना, सोलुई लोग सभा में, दो एंगलो इंडियन जो थे, एक थे बच्चे, रिचर्ड है यह सिक्षक थे और एक का नाम बच्चे है आपका जार्ज वंकर जार्ज वंकर, यह एक्टर थे बेटा यह सोलुई लोग सभा में हमारे दो एंगलो इंडियन थे और आपको पता है अब नए शत्र में इनका कारिकाल जब पूरा हो गया तो इस बार हमने प्राउधान खत्म कर दिया, मैंने कहा था अब बच्ची उरोपियों की संख्या सिप 2.5 लाख बची होई इंडिया में तो अब इनको प्रतनिद्ट देने की ज़रूरत नहीं है, तो अगले 10 वर्ष के लिए इस बच्ची लोग सभा में रिजर्वेशन जो जो सीज़ों का होता था इसे 10 वर्ष के लिए शमाप्त कर दिया गया ठीक है और विधान सभा में आर्टकिल 3-3-3 रिजर्व होती थी सीटे बच्ची इनके लिए एक एंगलो इंडियान भी खत्मा बच्ची ठीक है इंगलो इंडियान भी मैंने आपका बता दिया बच्ची विदेशी में और नागरिक में फर्क डिफेंस बता दिया कहां से आया यह बता दिया बच्ची कौन कौन से अधिकार किसको किसको प्राफिए जब आट किलम पढ़ेंगे बच्चे तो उसमें कुछ राइट्स देंगे fundamental राइट्स में मैं बताऊंगा कल बच्चे हम लोगों का जो topic होगा NRI के बारे में बता देंगे ठीक है non-residential Indian होते हैं और फिर बच्चे OCI और PIO Overseas Citizens of India और क्या कहते हैं PIO पीपल साफ इंडियन वरेजिन ये दो कार्ड जारी होता है भी देशियों के लिए ये मैं आपको बता दूँगा बच्चे उसके बाद सीधा सा बच्चे पांच प्रकार से भारत में नागरिक्ता प्राप्ति की जा सकती है एक बच्चे बायावर्थ यानि जन्म से एक बच्चे देशिये करण एक वंस परंपरा एक बच्चे भूमी अरजन द्वारा और आपको भी पता है बच्चे इन पांचों को हम क्या करेंगे डिसकस करेंगे पहला जन्म से हो गया दूसरा बंस परंपरा से हो गया तीसरा पंजी करण द्वारा हो गया चोथा देशी करण द्वारा हो गया और पाच्वा बच्चे जो होगा भूमी अरजन द्वारा नागरिक्ता होगी और बच्चे जो अधिनियम है नागरिक्ता अधिनियम भारत में 1955 में बनाया गया कब ब वाला काट रा इंडिया में इसके तैत NRC है बच्चे की ठीक है नेशनल रेजिस्टर्स के बारे में भी यही पर NRC के बारे में भी डिस्कस कर लेंगे बेटा और यही पर सिटीजिंसिप अमेंडमेंट आक्टिक 19 के बारे में भी डिस्कस कर लेंगे OCI डिसकस करेंगे पीपल साफ इंडियन वरिजन डिसकस कर लेंगे ठीक है और एक-एक दो-दो लाइन बच्चे बता देंगे कि जन्म से क्या है कब से बच्चे डेडलाइन घोसित की गई ये सारी कहानिया हो जाएंगे ठीक है तो आज के लिए बस बच्चे इतना ही ठीक और सारे बच्चे क्रोना से बच्चे रहे COVID-19 से अपने आपको सेफ रगे और तब तक जब तक बचाय रखो बच्चे जब तक मार्केट में दवा ना आ जाए रूस ने बच्चे कमिट्मेंट किया है कि हमने COVID-19 की जो injection था वो मैंने क्लियर कर लिया है और कहते हैं बलादमीर पुतिन जो बच्चे रूस के रशिया के प्रेसिडेंट है उन्होंने सबसे पहला injection अपनी बेटी को दिया है बच्चे उनकी दो बेटिया है दो बेटियों में से एक बेटी को लगाया गया है क्लियर हो जाएगा और बच्चे अक्टूवर तक possibility है कि market में बच्चे injections आने की ठीक है तो तब तक अपने आपको secure रखो बेटा और बाहर मत निकलिये और आपको भी पता है सर की बहुत तेश फैल लहा है अब अपनी सुरक्षा अपनों आतों में है बच्चे ठीक है तो चलो उमीद है सारे बच्चे हमारे अच्छे होंगे और बस ऐसे मन लगा के पढ़ते रही है बच्चे ठीक है चलो बबाई टेक केर बटा बाई बाई